इस गेम की तरह आ चुका है अपना कॉल बैक का इवेंट। एंड गाइस यहाँ पे हम लोगों को मिलेगा एक बैट का स्किन बिल्कुल ही फ्री में। तो गाइस अभी मैं आपको बताऊंगा सबसे आसान तरीका कॉल back event को कंप्लीट करने का। बट उससे पहले गाइस यहाँ पे देखो हम लोगों को फ्री में एक मैजिक क्यूब भी दिया जा रहा, जिसके बारे में मैंने आपको काफ़ी पहले बता रखा था कि सेवन्थ एनिवर्सरी पे हम लोगों को फ्री में मैजिक क्यूब भी मिलेगा। और गाइस इसके लिए देखो सिंपल सा आपको 77 मिनट गेम खेलना है, मतलब कि करीब गाइस यहाँ पे आपको डेढ़ घंटे बस गेम प्ले कर लेना है। चाहे आप लोग कोई सा भी मोड खेल सकते हो, C S full map B R कोई सा भी खेलोगे चलेगा, क्लासिक वगैरह सब कुछ, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे आपके पास तीन दिन का टाइम है, तीन दिन के अंदर आपको सिर्फ 77 मिनट गेम खेलना है, जो कि काफ़ी ईजी मिशन है। तो आप लोग इस बताओ कॉमेंट बॉक्स में जब आप लोग वीडियो को देख रहे हो तो आप लोगों ने मैजिक क्यूब को क्लेम कर रखा है या फिर नहीं। और गाइस यहाँ पे देखो जाओगे मैजिक क्यूब स्टोर पे तो हम लोगों को कुछ न्यू बंडल जो है अपडेट के बाद ही दिखने को मिल रहा। तो अगर आपको इसमें से कोई बंडल पसंद है तो आप लोग इसको एक्सचेंज कर सकते हो। लेकिन गाइस मैं आपको बोलूँगा कि अगर आपके पास ज़्यादा मैजिक क्यूब है, लाइक गाइस यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास दस मैजिक क्यूब है एंड एक और फ्री में मिलेगा, मतलब कि ग्यारह हो जाएगा। तो अगर आपके पास भी ऐसे पाँच छः मैजिक क्यूब है तभी एक्सचेंज करना, लेकिन अगर आपके पास सिर्फ एक दो मैजिक क्यूब है तो अभी एक्सचेंज मत करो, क्योंकि भाई अभी जितने भी बंडल है वो सारे के सारे नूबड़े बंडल है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि जो फ्रेंड्स कॉल बैक है ये आप लोग किस तरीके से कर सकते हो।
बे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
तो गाइस यहाँ पे देखो कॉल back event को कंप्लीट करने के लिए सिंपल सा यहाँ पे क्या करना है, आपको कॉल बैक पे क्लिक करना है। एंड गाइस अगर आपके लिस्ट में कोई ऐसा बंदा होगा जो कि काफ़ी दिनों से ऑफलाइन है, करीब एक एक महीने से ऑफलाइन है, तो उसका नेम यहाँ पे आपको दिखेगा, नहीं तो फिर गाइस यहाँ पे आपको इनवाइट पे क्लिक करना है एंड यहाँ से लिंक को कॉपी वगैरह कर सकते हो। बट गाइस मैं आपको बोलूँगा सबसे सिंपल तरीका क्या है कि आपको एक ऐसी आईडी खोजना है, अगर आपके पास कोई गेस्ट आईडी है जो कि काफ़ी दिनों से ऑफलाइन है, आपने उसको ऑन नहीं किया था, तो अभी के टाइम पे जाके उसको ऑन करो। वहाँ पे गाइस देखो एक कोड डालने का ऑप्शन आता है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके का ऑप्शन आएगा।
चल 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 चल।
तो गाइस यहाँ पे देखो मैं आ चुका हूँ अपनी एक दूसरी गेस्ट आईडी पे, मैंने ऑन किया जो कि यहाँ पे देख सकते हो। एंड गाइस क्या करना है, सिंपल सा आपको ऐसे ही एक आईडी को ऑन करना है एंड जैसे ही आप लोग जाओगे उस वाली इवेंट पे, यहाँ पे गाइस देखो ऊपर के साइड पे ही आपको जो है एक कोड डालने का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको अपनी जो मेन आईडी है उसका डाल देना है आपको UID, ठीक है। लाइक गाइस यहाँ पे मैं डाल देता हूँ जिस आईडी पे आप कंप्लीट करना चाहते हो अपना कॉल back event, तो उसका गाइस यहाँ पे आपको डाल देना है UID. अब गाइस यहाँ पे डालने के बाद सिंपल सा देखो यहाँ पे कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा एंड जैसे ही आप लोग कंफर्म करोगे तो गाइस यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा। बट गाइस यहाँ पे देखो क्या है कि एक चीज़ बता रहा कि जो आपका आईडी है ना, जिस पे मतलब कि आप लोग इस इवेंट को कंप्लीट करना चाहते हो, जिसको कॉल बैक करना चाहते हो, उसका कम से कम दस लेवल होना चाहिए। बट गाइस यहाँ पे देखो मेरा जो है सिर्फ फाइव लेवल है, तो अभी यहाँ पे नहीं हो पाएगा। जैसे ही मैं इसका दस लेवल करूँगा उसके बाद फिर वहाँ पे कोड डालूंगा तो हो जाएगा। तो इस तरीके से गाइस आपको कोड डाल देना है, मतलब कि सिंपल सा अपनी मेन आईडी का डाल देना है UID. एंड उसके बाद फिर गाइस यहाँ पे क्या करना है, आपको इस आईडी को ऐड करना है। दोनों को ऐड करके आपको जो है पांच गेम खेलना है, कोई सा भी क्लासिक सीएस कुछ भी खेलोगे तो जैसे ही आप पांच गेम खेलोगे आपका जो है एक कॉल बैक कंप्लीट हो जाएगा।
अच्छा।
यहाँ पे इस तरीके से आपको पूरे पांच फ्रेंड को कॉल बैक करना है, मतलब कि आपको पांच ऐसी आईडी चाहिए जो कि दो तीन हफ्ते से ऑफलाइन हो एंड उन पांचों आईडी का जो लेवल है वो दस से ज़्यादा हो, तभी आपका हो पाएगा। सिंपल सा उस आईडी को जैसे ही ऑन करोगे वहाँ पे आएगा कोड डालने का ऑप्शन, जहाँ पे सिंपल सा आपको अपनी मेन आईडी का डाल देना है कोड, UID सॉरी UID डाल देना है। एंड उसके बाद फिर उस आईडी को ऐड करके आपको जो है पांच गेम खेलना है, सी एस बी आर कुछ भी खेल सकते हो। जैसे ही आप लोग खेलोगे तो आपका कॉल back event complete हो जाएगा। देखा जाए तो इवेंट जो है थोड़ा सा हार्ड है क्योंकि यहाँ पे पांच ऐसी आईडी को खोज पाना थोड़ा सा मुश्किल है। अब अगर यहाँ पे एक और इवेंट आ चुका है जहाँ पे आपको कुछ नूबड़े रिवार्ड मिल जाएंगे, ये अचीवमेंट वगैरह। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा देखो गेम के अंदर जो है C S F P P new mode आ चुका है, ये वाला आपको सिंपल सा ये जो मोड है वो आपको पाँच बार खेलना है। एंड इसी के साथ गाइस यहाँ पे आपको पांच जो है ज़ॉम्बी का एक न्यू मोड आ चुका है, इसको सिंपल सा डाउनलोड कर लेना है। एंड ये ज़ॉम्बी वाला मोड आपको खेलना है पांच बार, ये सारे रिवार्ड आपको यहाँ से भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो I hope कि गाइस यहाँ पे आपको सबको समझ में आ चुका होगा। इसके अलावा गाइस बोल दूँ कि यहाँ पे जो अपना न्यू डुओ इमोट है जो कि मैंने आपको पहले भी दिखा रखा है, आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हो। ये जो डुओ इमोट है वो आपको नौ जून को दिखने को मिल जाएगा इमोट रॉयल में। देखा जाए तो इमोट काफ़ी ओपी है, लेकिन गाइस वो जो इवेंट होगा वो डायमंड वाला इवेंट होगा। तो I hope कि गाइस आज का ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करें। सो आज मिलते हैं आपसे किस नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, टेक केयर।